तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? तो गाइस आज मैं आपके सामने में लाया हूँ फंडामेंटल ऑफ सॉइल साइंस। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर में जो सब्जेक्ट है फंडामेंटल्स ऑफ सॉइल साइंस। तो गाइस इसमें हम बात करेंगे लेक्चर सॉइल कोलाइड्स के बारे में। तो दोस्तों मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा सॉइल कोलाइड्स कितने प्रकार के होते हैं, क्या सॉइल कोलाइड्स क्या होता है। तो गाइस चलिए बात करते हैं अब सॉइल कोलाइड्स की। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी देख सकते हैं यहाँ पे कि soil colloid soil colloid Thomas Graham ने ग्राहम ने अठारह सौ इकसठ में जल विलेय पदार्थ को उनके वनस्पति या जंतु झिल्ली में विसरण के आधार पर क्रिस्टलाइट तथा कोलाइड में विभाजित किया था। जो पदार्थ इन झिल्लियों में से आसानी से विसरित हो जाते हैं उन्हें क्रिस्टोलाइट कहते हैं। तो दोस्तों इसका उदाहरण है शर्करा, लवण, यूरिया। अब देखते हैं हम डेफिनेशन ऑफ कोलाइड। तो दोस्तों जो कोलाइड की डेफिनेशन है वो इस प्रकार है कि यह पदार्थ अधिकतर ठोस अवस्था में अक्रिस्टलीय होते हैं। मतलब दोस्तों यह जो पदार्थ है यह अक्रिस्टलीय मतलब अनाकार होते हैं, इनका कोई शेप मतलब एक निश्चित आकार नहीं होता। यह पदार्थ अधिकतर ठोस अवस्था में अक्रिस्टलीय होते हैं जिनके विलयन झिल्ली से होकर या मंद गति से विसरित होते हैं अथवा पूर्ण रूप से विसरित होने में असमर्थ रहते हैं। अथवा दोस्तों यह जो है पूर्ण रूप से पूरी तरीके से विसरित नहीं होते हैं, उन्हें सॉइल कोला उन्हें कोलाइड्स कहते हैं, जिन्हें कलील कहते हैं। अब दोस्तों देखते हैं हम कोलाइड शब्द यह ग्रीक भाषा के दो शब्दों से लिया गया है। जो कोलाइड शब्द है वह ग्रीक भाषा के दो शब्दों से लिया गया है, पहला है कोला और दूसरा शब्द है आइडोस। तो दोस्तों जो कोला शब्द है उसकी मीनिंग होती है ग्लू और आइडोस का मतलब होता है लाइक, आइडोस मीन्स होती है लाइक। दोस्तों जो कोलाइड सॉइल कोलाइड्स है उसका जो साइज होता है वह दोस्तों इस प्रकार है कि zero point zero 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 two M M से कम। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जीरो पॉइंट जीरो जीरो यहाँ पे जीरो पॉइंट तीन बार जीरो और टू है। तो दोस्तों ये इसमें तीन बार जीरो और टू एम एम से कम होता है। और दोस्तों अब बात करेंगे जो क्ले कणों का आकार है वह भी इसी के बराबर का होता है। तो दोस्तों यहाँ पर तीन जीरो अगर उसमें से एक जीरो कम कर देंगे और टू लिखेंगे तो गाइस वो हो जाएगा क्ले कणों का आकार। मतलब क्ले कणों का जो आकार होता है वह होता है zero point zero zero two, मतलब इसमें सिर्फ दो ही जीरो रहते हैं, वह क्ले कणों का आकार कहलाता है। और दोस्तों और जो सॉइल कोलाइड्स है उसका हम और माइक्रॉन में जो आकार है वह एक से दो माइक्रॉन होता है, वन से टू माइक्रॉन होता है। अब दोस्तों हम देखते हैं टाइप्स ऑफ सॉइल कोलाइड्स। तो दोस्तों टाइप्स ऑफ सॉइल कोलाइड्स देखते हैं कोलाइड कलील के प्रकार। मृदा दो प्रकार के कोलाइडी पदार्थों कार्बनिक तथा अकार्बनिक कोलाइड का एक विषम मिश्रण है। मृदा दो प्रकार के कोलाइड पदार्थ कार्बनिक तथा अकार्बनिक कोलाइड का एक विषम मिश्रण है। तो दोस्तों यह एक विषम मिश्रण है ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक कोलाइड्स का, जिसे कॉम्प्लेक्स कोलाइड्स कहते हैं।
तो फ्रेंड्स, यह दो प्रकार के होते हैं, इनऑर्गेनिक कोलाइड्स और दूसरा होता है ऑर्गेनिक कोलाइड्स। तो फ्रेंड्स, आज हम सबसे पहले बात करेंगे इनऑर्गेनिक कोलाइड्स की। तो इस प्रकार है, इसे खनिज कोलाइड्स भी कहते हैं। इसमें मुख्य रूप से एफ ई मतलब आयरन, एल मतलब एल्यूमिनियम और एस आई मतलब होता है दोस्तों सिलिकॉन के ऑक्साइड, फास्फेट तथा क्ले खनिज आते हैं। यह कोलाइड संरचना के अथवा विभिन्न खनिजों से उत्पन्न होते हैं। इन्हें क्ले कोलाइड्स भी कहते हैं। इसे दो समूह में बांटा गया है। तो दोस्तों जो इनऑर्गेनिक कोलाइड्स हैं इन्हें भी दो दो समूह में बांटा गया है। तो पहला दोस्तों सिलिकेट क्ले और दूसरा है आयरन एल्यूमिनियम हाइड्रेटेड ऑक्साइड। तो दोस्तों पहला है सिलिकेट क्ले जो शीतोष्ण प्रदेशों में पाया जाता है। तो दोस्तों यह शीतोष्ण प्रदेशों में पाई जाती है। अब सेकंड है दोस्तों आयरन एल्यूमिनियम हाइड्रेटेड ऑक्साइड। तो दोस्तों यह जो है प्राय यह उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में पाई जाती है। तो दोस्तों यह अधिकांशतः उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में पाई जाती है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स सेकंड ऑर्गेनिक कोलाइड्स की। तो दोस्तों दूसरा कोलाइड्स इस प्रकार है, ऑर्गेनिक मतलब कार्बन कलील। तो यह जैव पदार्थ के सड़ने गलने से बनते हैं। तो दोस्तों जो ऑर्गेनिक कोलाइड्स हैं यह जैव पदार्थ के सड़ने गलने से बनते हैं तथा उसके बाद ह्यूमस का निर्माण करते हैं। इनके कण अपेक्षाकृत छोटे होते हैं। तो साथ ही उनके जो कण हैं वो बहुत ही सूक्ष्म मतलब बहुत ही छोटे होते हैं। यह पेड़ पौधों और जंतु के अवशेष पदार्थों के परिच्छेद परिच्छेदन से बनता है। यह गतिशील अवस्था में मृदा में रहता है। ह्यूमस निकिल अक्रिस्टलीय तथा कार्बनिक प्रकृति की होती है। इस धनायन विनिमय क्षमता लगभग 200 सेंटीमीटर प्रति किलोग्राम होती है। ह्यूमस का विस्तृत अध्ययन मृदा कार्बनिक पदार्थ के रूप में किया जाता है। तो दोस्तों यह हमारा हो गया ऑर्गेनिक कोलाइड्स कार्बनिक कलील। तो दोस्तों जो ऑर्गेनिक मैटर होता है इसी के अपशिष्ट से मतलब इसी के सड़ने गलने से ह्यूमस बनता है। तो साथ ही जो ऑर्गेनिक मतलब ऑर्गेनिक मटेरियल के सड़ने गलने से ह्यूमस का निर्माण होता है, जो कि भूमि को उपजाऊ बनाने के लिए बहुत ही लाभदायक साबित हुआ है। ओके दोस्तों, मिलते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक में। Thank you.